Lesson plan diary का फाइव टॉपिक साझेदारी जिसको Partnership कहते हैं, फॉर्मेट एज इट इज़ रहता है। शिक्षण बिंदुओं में साझेदारी का अर्थ, साझेदारी की आवश्यकता, साझेदारी के प्रकार, <clears throat> उद्देश्यों में ज्ञानात्मक, अवबोधात्मक, ज्ञानोपयोग, कौशलात्मक, अभिवृत्ति, अभिरुचि, ये एज इट इज़ रहता है। पूर्व ज्ञान विद्यार्थी साझेदारी की सामान्य जानकारी रखता है। प्रस्तावना में व्यक्ति अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए क्या करता है? वह धन अर्जन करता है। धन अर्जन के लिए वह क्या करता है? धन अर्जन के लिए वह व्यक्ति कार्य करता है। कार्य करने के लिए व्यक्ति कहाँ जाता है? कंपनी, बाजार, दुकान आदि स्थानों पर जाता है। कंपनी क्या है? कंपनी संगठित व्यक्तियों का समूह होता है। संगठित व्यक्तियों के समूह को क्या कहते हैं? साझेदारी। साझेदारी से क्या तात्पर्य है? समस्यात्मक प्रश्न। साझेदारी व्यक्तियों का एक समूह है जो कि व्यवसाय को चलाने के लिए अपनी वित्तीय साधनों तथा एक निश्चित अनुपात में लाभान्वित बांटने के लिए सहमत होता है, सहमति प्रदान करता है, सहमति होता है। विद्यार्थियों, आज हम साझेदारी के बारे में अध्ययन करेंगे। यह आपका प्रस्तावना कौशल हुआ। साझेदारी का अर्थ, विकासात्मक प्रश्न। साझेदारी में कितने व्यक्ति होते हैं? दो या दो से अधिक व्यक्ति होते हैं। साझेदारियों के बीच कैसा अनुबंध होता है? यह एक मौखिक या लिखित अनुबंध होता है। साझेदारी से आप क्या समझते हैं? समस्यात्मक प्रश्न। साझेदारी व्यक्तियों का एक ऐसा समूह है जो कि व्यवसाय को चलाने के लिए अपने वित्तीय साधनों तथा प्रबंधकीय योग्यताओं को मिलाने तथा निश्चित अनुपात में लाभान्वित बांटने के लिए सहमत होता है। भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के धारा चार के अनुसार साझेदारी उन व्यक्तियों के पारस्परिक संबंध को कहते हैं जिन्होंने किसी ऐसे कारोबार से लाभ बांटने का ठहराव किया हो। विद्यार्थी इस कथन को ध्यानपूर्वक सुनेंगे। इसी में से बहुत प्रश्न निकलते हैं, जैसे कि साझेदारी किसका समूह है? साझेदारी व्यक्तियों का समूह है। साझेदारी में साझेदार क्या बताते हैं? लाभान्वित बांटते हैं। साझेदारी अधिनियम कब लागू हुआ? 1930 में लागू हुआ। सहायक विधियों में प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्यान विधि, प्रश्नोत्तर विधि। साझेदारी के अर्थ को हम ब्लैक बोर्ड पर हाईलाइट कर देंगे। साझेदारी की आवश्यक आवश्यकता, ज्ञानात्मक, विकासात्मक। बैंकिंग व्यवसाय में साझेदारों की संख्या कितनी होती है? बैंकिंग व्यवसाय में साझेदारों की संख्या 10 तथा अधिकतम 20 होती है। साझेदारी में कौन से खाते बनाए जाते हैं? साझेदारी में वर्ष के अंत में व्यापार तथा लाभान्वित खाते बनाए जाते हैं, जिनको हम ट्रेडिंग तथा पीएनएल अकाउंट कहते हैं, profit and profit and loss account. साझेदारी की आवश्यकता से आप क्या समझते हैं? ये आपका समस्यात्मक में रहेगा।
छात्र अध्यापिका कथन में साझेदारी व्यापार की आवश्यकता एकल व्यापार के दोषों के कारण हुई। एकाकी व्यापार में सीमित पूंजी, सीमित प्रबंध, चातुर्य मालिक की अनुपस्थिति में क्षति, अनिश्चित अस्तित्व आदि कमियाँ थीं, जिससे साझेदार व्यापार की आवश्यकता महसूस की गई। साझेदारी में विभिन्न क्षेत्रों में योग्यता प्राप्त व्यक्ति मिलकर व्यापार करते थे, जिसे एकल व्यापार के दोषों को दूर किया जा सकता है। छात्र अध्यापिक कथन को विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। बोध प्रश्न, साझेदारी व्यापार की आवश्यकता किन दोषों के कारण हुई? तो साझेदारी व्यापार की आवश्यकता एकल व्यापार के दोषों के कारण हुई थी। एकल व्यापार में क्या कमियाँ थी? एकल व्यापार में सीमित पूंजी थी, प्रबंध सीमित था, चातुर्य मालिक भी, चातुर्य मालिक की अनुपस्थिति में क्षति अनिश्चित होती थी, जिसकी वजह से कमियाँ थी। साझेदारी में कैसे व्यक्ति व्यापार करते हैं? साझेदारी में योग्यता प्राप्त व्यक्ति व्यापार करते हैं। इसमें सहायक सामग्रियों में प्रश्नोत्तर, व्याख्यान, प्रश्नोत्तर विधि, ये आपका हुआ सेकंड शिक्षण बिंदु। थर्ड शिक्षण बिंदु में साझेदारी के प्रकार, जिसमें ज्ञानात्मक में विद्यार्थी साझेदारी के प्रकार का प्रत्यक्ष स्मरण करेंगे। साझेदारी फर्मों में पूंजी खाते रखने के लिए कितनी विधियाँ हैं? दो विधियाँ हैं। साझेदारों का दायित्व कैसा होता है? सीमित। साझेदारी कितने प्रकार की होती है? समस्यात्मक। अब इसमें बताया है, साझेदारी चार प्रकार की होती है। सीमित साझेदारी, जब साझेदारों में किसी साझेदारी का दायित्व विनियोजित पूंजी तक सीमित होता है, इट्स मीन जो आपने इन्वेस्टमेंट किए हैं उस तक होता है। ऐच्छिक या विशेष साझेदारी, जब कोई भी साझेदार अनिश्चित काल के लिए व्यवसाय प्रारंभ की जाती है, इसे ऐच्छिक साझेदारी कहते हैं। मतलब कार्य उद्देश्य अगर वो पूरा हो जाता है तो उसे हम क्या बोलेंगे? ऐच्छिक साझेदारी। निश्चित या अनिश्चितकालीन साझेदारी, ऐसी साझेदारी जिसका निर्माण निश्चित समय के लिए किया गया है तथा निश्चित साझेदारी कहलाती है, तथा ऐसी साझेदारी जिसका निर्माण अनिश्चित समय के लिए किया गया है उसे हम अनिश्चितकालीन साझेदारी कहते हैं, जो अपने उद्देश्य को पूर्ण करने के बाद स्वतः ही समाप्त हो जाती है। वैध तथा अवैध साझेदारी, जिसमें भारतीय साझेदारी अधिनियम के अनुसार साझेदारी का पंजीयन करवाना आवश्यक होता है, उसे हम वैध कहते हैं, तथा जिसमें भारतीय साझेदारी अधिनियम के अनुसार पंजीयन कराना आवश्यक नहीं होता, उसे हम अवैध साझेदारी कहते हैं। इसको स्टूडेंट सुनेंगे। साझेदारी कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की। साझेदारी के प्रकारों के नाम बताएँ। सीमित, ऐच्छिक, अनैच्छिक, निश्चित और अनिश्चित, वैध और अवैध।
इसमें मैंने मिनीनेचर में साझेदारी के प्रकारों को क्या कर दिया है, डायग्राम से शो कर दिया है। साझेदारी के प्रकारों को मैंने इसमें हाईलाइट कर दिया है। मूल्यांकन प्रश्न, जिसमें वस्तुनिष्ठ, साझेदारी में कितने व्यक्ति होते हैं, चार से पाँच, एक एक सदस्य, दो या दो से अधिक या छः, आप देख सकते हैं। साझेदारों का दायित्व कैसा होता है, सीमित, असीमित, विशेष या ऐच्छिक। साझेदारों का दायित्व कैसा होता है, साझेदारी का समूह, ये आपके हो गया अति लघुरात्मक, जिसमें मैंने साझेदारों के बीच कैसा अनुबंध होता है, साझेदारी में साझेदार क्या कर बांटते हैं। लघुरात्मक, साझेदारी में कौन से खाते बनाए जाते हैं, एकल व्यापार में क्या कमियाँ होती हैं। इसमें मैंने निबंधात्मक प्रश्न नहीं बनाया है। अगर आप चाहो तो आप तीनों जो आपके ये हैं शिक्षण बिंदु, इनसे रिलेटेड आप क्या कर सकते हो, निबंधात्मक गृह कार्य बना सकते हो। जैसे कि साझेदारी का अर्थ तथा साझेदारी की आवश्यकता तथा साझेदारी के प्रकारों को बताते हुए उनको मॉडल में समझाएँ, तो ये आप गृह कार्य दे सकते हैं। पर्यवेक्षक टिप्पणी और पर्यवेक्षक हस्ताक्षर, ये आपका साझेदारी का जो आपका फाइव चैप फाइव टॉपिक था वो कंप्लीट होता है।